धीरे देरे दोस्तों सारी एर कंडिशनल कंपनिया अपने एर कंडिशनल के न्यू मॉडल्स मार्केट में लांच करते जा रही है इसे में दोस्तों करियर में भी 2023 में अपने न्यू मॉडल्स मार्केट में लांच करना शुरू कर दिया है और आज के इस वीडियो में हम बात क इस एर कंडिशनर को आपको किस कंडिशन में अपने लिए पर्टिस करना है लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए है और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब किजिए आपको बाल एकन को प्रेस करना मत भूलेगा क्योंकि इसी तरीके के वेलिवल वीडियो आपको अमारे चैनल पर टाइम बिलते रहेंगे जो की आपका नॉलिच बढ़ाते रहेंगे दोस्तों एक एर कंडिशनर लेने से पहले आपको बहुत सारी बातों का खास खया लगना होता है जैसे कि आपकी रूम की साइस के साफ से आपको कितने टंगा इसी लेना चाहिए वन टं लेन आपके चाहिए işi का इसे कि आ इसे बाइंग वडियू जरूर देखना चाहिए आपको इस वीडियो के लिंक आयब डेटन और डिस्क्रिक्शन बॉक्स दोनों में मिल जाएगी दोस्तों इस ऐर कंडिशनर के बारे में जाने से फेले हम आपको एक इक USD चीज़ी बता दूँ कि जितनी भी एर कंडिशनल कंपने होती है वो अपने पुराने ही मॉडल को अपग्रेड करके यहने कि कुछ फीचर उसके इंदर एक्स्टा एड करती है या फिर बीए के गाइडलेंड के साफ से जो भी पेरामेटर होता है उसे साफ से मार्केट में उन केलाएंगे तो दोस्तों आप बीना किसी देरी के करियर के इस 1.5 तन 5 स्टार इंवर्टर एर कंडिशनल के बारे में अब जारना शुरू करते हैं दोस्तों करियर के इस 1.5 तन 5 स्टार इंवर्टर एर कंडिशनल में आपको जो कूलिंग के आपसिटी मिल रही है वो पाश स्केर फिट तक के एरिया में यूज कर सकता है वही पर बात करें दोस्तों उसके आईसे रेटिंग की तो इस मॉडल में आपको 5.13 की आईसे रेटिंग देखने को मिलेगी और 20 स्टार रेटिंग के परामेटर के साफ से दोस्तों यह कंडिशनर सालाना साथ सो चोपन रेटिंग की बात करें दोस्तों इस मॉडल में आपको आर 32 रेटिंग देखने को मिलेगी जोकि इनवार्मेंट एको फ्रेंडली है ग्लोबल वामिंग को कोई नुकसान नहीं पहुचाती और कूलिंग के मामले में काफी एफिशेंट है दोस्तों अब बात करेंगे करियर क के इस एर कंडिशनर के फीचर्स के बारे में दोस्तों करियर के इस एर कंडिशनर में आपको डीसी इंवर्टर कंप्रेसर मिलता है जोकि 52 डिगरी एंबीन टेंपरिशर में भी आपको अच्छी कुलिंग प्रोवाइट करता है दोस्तों इंडिया में इतना ज्यादा वेध इस टेक्नलोजी देखने को मिलेगी जिसमें आप एर कंडिशनर को मिनिमाम वाटेज पर यहने की कम टनिश पर चला सकता है और इसके टनिशbin को बढ़ा कर भी चला सकता है मिनिमम दोस्तों आप 0.8 टन, 1.25 टन और 1.5 टन पर चला सकता है और अगर आपको ज़्यादा वह तो आप 1.6 टन और 1.7 टन तक का परफॉर्मिस भी इस एर कंडिशनर से ले सकता है इस एर कंडिशनर पर दोस्तों आपको रेफ्रीजरेंड लिटके डिटेक्ट पर का फिचर मिलेगा दोस्तों अगर आपके एर कंडिशनर में गेस लिकीच हो रही है तो दोस्तों ये एर कंडिशनर बिल्कुल डिटेक्ट करेगा इस चीज़ को और आपको एक एरर कोड जो है वो इंडोर इनुट के डिस्पले पर विसिबल करेगा जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपके इस AC में गेस लेटेट इशू है वह ये पर दोस्तों आपको आपको आटो क्लीजनर का फीचर भी इस मॉडल में देखने को मिल जाता है दोस्तों ये फीचर इस तरीके से काम करेगा कि सपोज अगर आपके इंडोर इनुट की कुलिंग कोईल्स के अंदर को डस पार्टिकल फ्रीज होगा है और आपको इसे क्लीन करना है तो इस प्रोग्राम के दूर हो आप इंडोर इनुट की कॉईल्स को पूरी तरीके से क्लीन कर सकते हैं जिससे की आपको क्लीन एर इस एर कंडिशनर से लगातार मिलते रहेगी air filtration की बात करेंगे दोस्तों इस model में आपको PM 2.5 filter, HD filter, dust filter और air purification filter मिलेंगे जो कि हवा से, virus, bacteria, dust particle सबको अच्छी तरीके से clean करेंगे और आपको एक healthy और fresh air यहाँ पर इस AC की और से देखने को मिलेगी इस air conditioner पे दोस्तों आपको safety sensor भी देखने को मिल जाते हैं जिसके अंदर आपको ambient sensor, discharge sensor, evaporator and conditioner sensor मिलता है जो कि इस AC के performance को बहुती शांदार बनाते हैं वहाई पर cooling के मामले में भी air conditioner दोस्तों आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करता है दोस्तों करियर के इस air conditioner पे आपको inbuilt stabilizer भी देखने को मिलता है जिसकी voltage देन दोस्तों आपको 135 volts से लेकर 280 volts तक देखने को मिलती है इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आपके area में voltage जो है वो 135 volts तक भी चले जाता है या maximum 280 volts तक भी चले जाता है AC में दोस्तों आपको एक individual stabilizer जरूर लेना चाहिए क्योंकि एक individual stabilizer में काफे सारे safety feature होता है जो कि आपके AC को product करता है दोस्तों stabilizer आपको कून सा लेना चाहिए इसके उपर detail में आपने एक video आपके लिए बना हुआ है उस video के link दोस्तों आपको description box में मिल जाएगी उस video को देखकर आप अपने लिए एक best stabilizer choose कर सकता है दोस्तों बात करता है इस air conditioner की warranty की तो इस model में दोस्तों आपको एक साल की order product पर warranty मिलेगी पात सल की PCB पर और आपको 10 साल की compressor पर warranty देखने को मिल जाएगी वहीं पर price की बात करेंगे दोस्तों इस model की current price है 33,990 रुबे जिसकी best bailing में आपको discussion box में available करा दिये है latest price and feature के लिए आप best bailing को ज़रू चेक करें दोस्तों बहुत ही मैनत और research करके आपके लिए video prepare करता है ताकि आपको help हो एक best product को choose करने में इसे में दोस्तों अगर आप एक online product purchase करने के लिए प्लान कर रहा है या purchase करने वाला है तो दोस्तों हमारी affiliate link से ही purchase करें जो कि आपको description box में मिलेगी दोस्तों आपके price तो वही रहेगी लेकिन अगर आप हमारी affiliate link से purchase करेंगी तो हमारे channel की दोस्तों काफी help हो जाएगी दोस्तों हमें support करने के लिए हमारी affiliate link से purchase करें दोस्तों बात करते हैं career के इस air conditioner के कमियों और खुबियों के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे कमिया यानि की कॉंस की बारे में तो दोस्तों career की service center network ability आपको हरी एक एरिये में नहीं देखने को मिलेगी इनके service center आपको हर जगा देखने को मिली जाएंगे वही पर दोस्तों एक और कमी है कि इस air conditioner के जो इंडोर इंडोर के साइज है वह आपको थोड़ी छोटी देखने को मलती है वही पर दोस्तों cooling capacity भी इस model में आपको 5,4 watt ही मिल रही है एक 1.5 ton की air conditioner की 100% cooling capacity होती है वह 575 watt होती है तो दोस्तों ये air conditioner जो है वह 1.42 ton का ही है और अगर आप इस air conditioner को 160 square foot तक के रिए भी यूज़ करना चाहरा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है अगर वैस इससे जाला area ये air conditioner जो है वह consider नहीं करेगा यानि कि cooling आपको उतनी अच्छी प्रोवाइड नहीं करेगा तो 160 square foot तक के रिए एक best option आपके लिए रहता है अब बात करते हैं दोस्तों इस air conditioner के खुवियों के बारे में यानि कि प्रॉस के बारे में कि क्या-क्या फायद है आपको इस air conditioner को में देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले हैं दोस्तों price प्राइस यानि कि 38,000 रुपय में आपको एक 1.5 star का air conditioner मिल रहा है जो कि बहुत अच्छी बात है वहे पर दोस्तों 5.13 ऐसे रेटिंग आपको मिल रही है यानि कि energy consumption भी इस air conditioner में आपको जो है वो काफी कम देखने को मिलेगा वहे पर दोस्तो सारी latest technology इस air conditioner में मिल रही है बात करें इसके 6-in-1 flexible cooling modes के बारे में या फिर बात करें दोस्तों इसके air filtration के बारे में तो एक कमाल का आपको जो है वो सारी चीज़ें इस air condition में देखने को मिलती है air filtration में बढ़िया देखने को मिल रहा है cooling modes में मिल रहा है सारे latest feature आपको देखन बन जाता है दोस्तों मैं उम्मेद करता हूँ आपको उमारे द्वारा दी गई इस वीडियो में एक इक information जरू समझ में होगी और इस वीडियो के मात्रिम से आपको काफी help होगी career की इस air condition को अपने ली पर्टिस करने में दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलता है बहुत जंदिक न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैहीन वंदे मातराओं